नमस्कार दोस्तों, lead India law associates यानी LILA के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं इस वीडियो में बताऊंगा यदि आप धोखाधड़ी के शिकार हुए हैं तो आपको क्या करना चाहिए। एक दर्शक ने सवाल पूछा है, उनका यह कहना है कि उनके ही एक रिश्तेदार ने बताया कि एक प्लॉट बिक रहा है जिसमें पाँच लाख बयाना देना है और बाकी जो पंद्रह लाख है, टोटल प्लॉट की जो कॉस्ट थी वो बीस लाख की थी, पंद्रह लाख जो देना है वो दो साल में देना है। पाँच लाख में अगर आप चाहें तो आप अपना भी कुछ पैसा, कुछ हिस्सा मिला लें, जिससे कि आप भी उस प्लॉट के मालिक बन जाएंगे। हम आधे आधे पैसे देके आधे आधे के मालिक बन जाएंगे प्लॉट के। तो अब ऐसा उन्होंने किया, जो जिन्होंने जिस दर्शक ने लिखा उनका यह भी कहना है कि जब उन्होंने पेपर देखने के लिए मांगे तो रिश्तेदार ने कह दिया कि पेपर अभी उनके दूसरे पार्टनर के पास है, मिल नहीं सकता। फिर उनके दबाव में आकर के एक लाख रुपया दे दिया, मतलब विश्वास कर लिया और एक लाख रुपया दे दिया। अब जब पाँच छः दिन गुजर गए, जब एक लाख रुपया हमने उन्हें दे दिया तो उसके बाद से पता चला कि वो ज़मीन के पेपर फ्रॉड थे और जो पैसा दिया गया वो भी फ्रॉड ही था, वो जिस व्यक्ति को दिया गया वो भी व्यक्ति फ्रॉड था। इस मामले में क्या करना चाहिए, ऐसा पूछा है। दोस्तों, सबसे पहली बात तो यह है कि यह पूरी तरह से एक धोखाधड़ी का मामला है। सबसे पहले तो आपने पैसा कैसे दिया, आपने इसके बारे में जिक्र नहीं किया। यदि आपने अकाउंट के माध्यम से पैसा दिया है तो आप सबसे पहले आपको चाहिए कि आप बैंक में संपर्क करें और बैंक में संपर्क करके यह अभी भी अगर आपके अकाउंट से पैसा वो गया नहीं है, आपने चेक के माध्यम से दिया होगा तो उसमें समय लगता है, यदि वो आपके अकाउंट से डेबिट नहीं हुआ है तो आप यह कोशिश करें कि बैंक में जा कर के आप सबसे पहले उस पैसे को रुकवा दें ताकि वो पैसा आपका लूटने से, जाने से बच जाए। नंबर वन बात तो यह हुई। यदि पैसा चला गया है उनके पास में तो आपको अब दो चीज़ें जांचने की ज़रूरत है। जो आपके रिश्तेदार हैं उन्होंने जिस व्यक्ति के बारे में बताया, अब आपको देखने की यह ज़रूरत है कि आपके रिश्तेदार की भी तो मिली भगत नहीं है। अगर आपके रिश्तेदार की मिली भगत है तो आपके लिए यह ज़रूरी है कि आप अपने रिश्तेदार से बात करें और उनसे ये जानने समझने की कोशिश करें कि भाई क्या उनकी मिली भगत है। हो सकता है कि वो भी पैसे के लालच में आ गए होंगे और आपको पुश किया होगा कि आप पैसे डाल दें, वो उसके फ्रॉड के बारे में नहीं जानते हो, ऐसा भी हो सकता है। या ये भी हो सकता है कि वो सचमुच मिले हुए हों और वो मिल करके कोई फ्रॉड कर रहे हों। आप उन पे दबाव बना सकते हैं कि आप पैसे दिलवा दें, अदरवाइज आपके खिलाफ मुकदमा कर देंगे। आपके दबाव में आकर के हो सकता है कि आपके पैसे वो दिलवा दें, यह भी एक रास्ता है। यदि आपके रिश्तेदार भी इसमें मदद नहीं करते हैं, तब आपके लिए ज़रूरी है कि अगर आप सिविल कोर्ट में इस मामले को अप्लाई करेंगे, सिविल कोर्ट में अगर एप्लीकेशन लगाएंगे तो तीन साल तक का समय होता है। जो आपने पेमेंट किया है उस पेमेंट करने से तीन साल के अंदर लिमिटेशन एक्ट के मुताबिक आप तीन साल के अंदर आवेदन करके आप इस केस को फाइल कर सकते हैं सिविल कोर्ट में रिकवरी के लिए। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात, अगर आपको धोखाधड़ी का मुकदमा करना है तो आपको तुरंत कोर्ट में जाना, पुलिस स्टेशन जाना चाहिए और पुलिस स्टेशन में जाके नामित नाम के साथ में धोखाधड़ी का आप केस दर्ज करवाएं। उसमें आप अपने रिश्तेदार के खिलाफ भी दर्ज करवाएं, उस व्यक्ति के खिलाफ भी दर्ज करवाएं। साथ ही साथ जब आप थाने में जाएं तो जो आपने पेमेंट किया उसकी रिसिप्ट, जो भी आपके पास फोटोग्राफ्स, ऑडियो या कुछ भी अगर ऐसा चीज़ मौजूद है तो आप जा कर के थाने में ज़रूर कंप्लेन करें। हो सकता है कि वो धोखाधड़ी का गिरोह चला रहे हों और इसी तरीके से कई लोगों को भी ठगा जा चुका हो, तो आपको ज़रूर थाने में जाना चाहिए और जाके कंप्लेन करना चाहिए। आपको निश्चित रूप से मदद मिलेगी। अगर कोई अन्य प्रश्न हो तो आप ज़रूर पूछिएगा। हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पर मंडे टू सैटरडे आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।